हेलो गाइज, गुट मॉर्निंग टोल अफ यू, वैलकम टू माँ चैनल, मॉनिका गर क्लासिस जैसा कि आप सब को याद हुगा, हम लोग वैलुएशन ओफ शेयर को डिसकस कर रही थी, जहाँ पर हम दो मैथटर ओडरी डिसकस कर चुके हैं पहले हमने net asset मैथटर को डिसकस किया, उसके बाद हमने dividend yield मैथटर को डिसकस किया आज हम डिसकस करेंगे earning capacity मैथटर को, जिसको capitalization मैथटर भी कहा जाता है बेसिकली, देखो हमने पीछे क्या बात की, पीछे हमने क्या किया हमने जो अपने share की value निकाली, वो dividend के base पे निकाली basically yield method ही दो type का था, एक dividend yield method और दूसरा earning capacity method dividend method में हम लोगों ने जो share की value निकाली, वो उस coding पे निकाली कि company कितना dividend अपने shareholders को share पर दे रही है लेकिन देखो, अगर हम dividend की बात करें, तो हो सकता है कि company के पास profits हो, फर वो dividend ना दे रही हूँ, या फिर उसके profit बहुत जादा नहीं है, still वो क्या कर रही है, अपने shareholders को dividend जादा दे रही है तो उसकी वज़र से, जैसे हमने drawback में discuss भी किया था, कि ये problem आ रही कि manipulation easily हो सकता है, यानि management क्या है, easily manipulate कर सकती है, share के price को, तो उसे shortcoming को दूर करता है आपका earning capacity method, earning capacity यानि company earn कितना कर रही है, उसके base पे हम share की value निकालेंगे, ना कि अपने shareholder को वो क्या दे रही है उसके base पे, यानि company ने अगर 100 रुपे कमाई है, तो हमें कोई फरक ने पड़ता कि उसने reserve में कितना रखा है और shareholder को कितना दिया है हमें मतलब है कि कमाया कितना है, क्योंकि देखो, ultimately जो company कमाती है, वो जाता तो सारा shareholder के पास ही है बिसिकली dividend में हम यह कह रहे थे, dividend share पे जितना मिलता है, उसके according shares की value decide हम कर लेते है बट यहाँ पर अगर हम देखें, तो company जितना earn करती है, कैसे भी करके ultimately पहुँचेगा तो shareholder के पास जो dividend की तरह दे दिया, वो अभी पहुँच जाएगा, जो reserve में रख लिया, वो क्या होगा, further, या तो उसका use business में करेंगी, तो further profits होंगे या तो फिर क्या किया जाएगा, उसको reserve में है, तो कभी ना कभी bonus share वगरा की तरह है, किसके पास जाएगा, shareholders के पास या अर्टिमेटली ये सारी earning shareholders की होती है, तो ये method क्या करता है, dividend को base ना रखकर company की earning को base बनाता है, कि company जितना earn जादा कर रही है, उसके share की value जादा होगी, और अगर वो कम earn कर रही है, तो उसके share की value कम होगी dividend, yield method में हमने क्या किया था, हमने dividend को base रखा था, तो हमने क्या कहा, expected rate of dividend, divided by normal rate of dividend, multiply paid up capital relate कर रही हूँ, ताकि easily समझ में आए, तो अब हमें क्या करना है, company की earning capacity के according करना है, तो भी हम same चीज करेंगे, लेकिन dividend को base ना लेकर earning को लेंगे, यानि expected rate of earning, कि हमें कितना लग रहा है कि future में company earn करेगी, divided by normal rate of earning, यानि normally industry, कल भी हमने बात की थी, यानि कुछ firms होती हैं, और उनके group को industry बोला जाता है, यानि electronics एक industry है, और उसमें जो भी काम कर रही है, MI है, Sony है, ये सारे की सारी क्या है, firms है, तो basically normal rate क्या होगी, जो पूरी industry लगभग averagely earn कर रही है, तो expected rate of earning को हम divide कर देंगे normal rate of earning से, और multiply कर देंगे paid up value of share से, तो हमें पता लग जाएगी, क्या share की value as per earning method, यानि हमें क्या क्या चाहिएगा share की value निकालने के लिए, एक expected rate of earning और दूसरा normal rate of earning and thirdly paid up value of share, तो देखो paid up value of share question में given होती है always, कि company के shares पे कितना पैसा आया हुआ है, normal rate of earning भी आपको always question में दिये जाएगी, कि कितनी जो है industry as a average earn करती है, same industry जिसमें आप बना रहे हूँ, question आया, expected rate of earning का, कि ये कैसे निकाल लिजाएगी, और इतना हमें पता है कि earning किस पे होती है, investment पे होती है, यानि जैसे आप expected rate of dividend थी, वो कैसे निकाल रहे थी, कि company के पास shareholders के लिए क्या बचा, उसको divide कर दे थी थी सारे shareholders में, paid up capital के according, बट य earning किस पे होती है, capital पे होती है, तो यहाँ पर हमें capital के coding निकालना पड़ेगा, तो expected rate of earning क्या होगी, उपर लेंगे हम, कि हमें future में कितना लग रहा है कि हमारे company profit लेगी, यानि estimated future earning divided by me capital employed, multiply hundred, यानि company को future में कितना profit होने के chances हैं, उसके लिए company कितना invest लगा रही है, save कि company को future में 1 लाग के profit होने के chances हैं, जिसके लिए वो 5 लाग की capital लगा रही है, capital 5 लाग की लगाई, profit 1 लाग के हो रहे हैं, इसका मतलब अगर इसको calculate करूगे, यह आएगा 20% यानि company जितना invest करती है, उसका 20% कमाती है तो share की value भी क्या होगी 20% जादा होगी किस से जितनी की उनकी original value होगी basically वैसे हम यह नहीं करेंगे यहां से हम इसी पता चलेगी कि company की earning capacity क्या है earning capacity पता लग गई उसको फिर हम उस company की मतलब उस industry की जो normal rate है save वो 10 है ठीक है normally industry 10% कमाती है कि जितना लगाती है उसका 10% कमाती है हमारी firm क्या कर रही है जितना लगा रही है उसका 20% कमा रही है यानि हमारी rate क्या है double है तो हमारे share की value भी क्या होगी double होगी यानि हमें करना क्या है basically हमें expected rate of earning को normal rate of earning से divide करना है और multiply करना है paid up value से नोर्मल rate और paid up value हमें given होगी expected rate of earning निकालने के लिए estimated future के profit कितने होगे उसको divide करेंगे capital employed से और multiply करेंगे 100 से तो हमें पता लग जाएगा कि कितने percent हमें investment पर return मिलती है फिर उसको divide करेंगे हम normal industry की rate से और multiply करेंगे share की paid up value को यहाँ पर मैंने माना एक share 100 और पेका है तो उस according हमारे share की value market में 200 होगी अब देखो यहाँ से अब दो कोशन और राइज हो गए कि estimated future earning कैसे निकालेंगे और capital employed कैसे निकाले जाएगे पहले बात कर लीते हैं capital employed की यानि हमने business में कितने capital invest की है basically company की capital में हम कभी भी short term funds को नहीं लेते जो capital को उनसी मानी जाती है अगर हम normal बात करें तो आपकी जो equity की capital है plus preference share की capital है plus जो भी आपकी reserves पड़ी है plus जो भी आपके पास long term liability है यानि debentures वगेरा है अब loan है उनको हम मानते हैं basically capital employed इस method से नहीं निकालेंगे हम capital employed capital employed निकालने के लिए formula क्या use किया जाएगा कि ये सारी assets liabilities छोड़कर बाकी जितनी भी liabilities हैं उनको किसमें से less कर दिया जाएगा total assets में यानि हम total assets लेंगे उसमें से less कर देंगे current liability को तो हमारे पास जो बचेगी वो होगी हमारी capital employed पर दीखो इतना भी simple नहीं है ये assets कोन सी लेनी है कोन सी नहीं लेनी है ये ध्यान रखना पड़ेगा तो आ जाते हैं इसी चीज पर देखो firstly जो हम normal बात करते हैं यानि आप कोई भी fictitious asset नहीं लोगी यानि जो हमने बात की थी आपके पास share issue expenses दिये होते हैं या कोई loss दिया होता है आपकी balance sheet की asset में तो हमें asset यहाँ पर नहीं लेनी है दूसरी बात हम बात कर रहे हैं अपने share की value की हम लोग बात कर रहे हैं कि same type की industry में rate क्या है और हमारी क्या है तो इसलिए हमें अपने operating profits की बात करनी है यानि जो हमारे business में main हमारा जो काम है उससे related हमने investment क्या की हुई है तो किसी और company में जो हमने investment की होगी यानि आपकी asset side में हम investment भी लिखते हैं कि हमने कहीं और पैसा लगाया हुआ है basically capital employed है हमारे business में हमने कितना पैसा लगाया हुआ है बाहर कितना invest किया हुआ वो नहीं है तो आप investment को भी include नहीं करोगे फिर जो आपका यहां पर total आएगा उसमें से आप current लावलटी को लेस करना है यानि जो आपकी trade paywalls है या जो भी लावलटी हो current आपकी चाहे वो workman saving fund हो या कुछ भी हो लेकिन आपको कोई भी long term लावलटी ना debenture less करने है ना preference share less करने है यानि आप net asset method को भूल जाना उस time जब आप इस method को apply कर रहे हो यहां पर आपको total assets लेनी है जिसमें investment नहीं लेनी है और fictitious asset नहीं लेनी है फिर उसमें से current लावलटी को less करना है तो आपके पास जो आएगी वो होगी आपकी capital employed basically इसे हम net capital employed बोलते हैं तो एक चीज़ निकल गई हमारी confuse मत होना I know method थोड़ा long है दोबारा भी पूरे बात को revise करेंगे अब हमें क्या पता चल गया है capital employed निकल गई है दूसरी हमें निकालनी थी future earning estimated future earning या future maintainable profit एक ही बात है कि future में हम कितने profit maintain कर पाएंगे कितने हमारी future की estimated earning होगी तो basically future की estimate earning कैसे निकाले जाएगी तो देखो एक simple सी बात है हम बात कर रहे है future के profit की तो future के profit exact figure तो हमारे पास वाज होगी नहीं यानि future में जो अभी तक हुआ नहीं है उसके बारे हम estimate लगा रहे हैं जी कितने profit होगे तो आपके पास ऐसा तो है नहीं hand to hand data में आपको मिलेगा आप सिर्फ expect हमें सिर्फ क्या करना पड़ेगा पास्ट एयर में पिछले सालों में हमें जितने profit हुए है उसके according future का एक estimation लगाना पड़ेगा तो basically उसके लिए हम करेंगे क्या जैसे हमें क्या दिया होगा कुछ सालों के profits दिये होगे हमारे पास 2018 के profit दिये हुए है 2019 के दिये हुए है 2020 के दिये हुए हमें क्या करना है एक estimate लगाना है कि 2021 में profit कितने होगे हमें estimate लगाना है कि 2021 में profit कितने होगे तो हम क्या करेंगे पिछले सालों में जितने हुए हैं उनका average निकाल देंगे basically एक लाख प्लस असी हजार प्लस एक लाख दस हजार divided by 3 तीन सालों के profit एड किये थे तो तीन से divide कर देंगे तो हमें एक average पता लग जाएगी कि future में chances कितने हैं पर देखो बात यहां खतम नहीं होती कि आपने सिर्फ average निकाला और आपने estimate लगा दिया कुछ और चीज़े भी हैं जो आपको ध्यान में रखनी पड़ेंगी वो क्या क्या firstly जैसे हमने बात की थी कल कि हमें क्या करना होता है जैसे goodwill calculate करते हुए करते हैं कि हमें अगर future में हमें जो profits हैं वो increasing time में दिये हुए हैं जैसे अभी हमने माना 2018-19-20 profit थे आपके से एक लाक, डेड़ लाक और दो लाक तो हमने कल बात की थी कि अगर company के profit continuously increase हो रहे हूं देखो अगर continuously decrease हो रहे हैं उसको हमें नहीं देखना अगर सिर्फ company के profit continuously increase होते आ रहे हैं वो एक बार भी क्या है decreasing side नहीं जा रहें तो उस case में company क्या चाहेगी वो चाहेगी कि उसके future में भी profit जादा होंगे तो वो क्या करें जादा focus इस साल के profit पे करें पीछे वालों पर कम करें यानि इन profits के होने के chances जादा होने चाहिए और इनके कम तो उस case में जब आपके पास क्या दिया हो data increasing rate में तो हम क्या करते हैं simple average ना निकाल कर weighted average निकाल दे में वेटिड़े जाएगा कि आप क्या करोगी सब को weights यानि importance दोगे कि हमें क्या करनी है सबसे latest year को सबसे ज्यादा importance देनी है और सबसे पीछे वाले years को सबसे कम तो 2018 सबसे पहले है उसको कम importance दे दी फिर उससे ज्यादा फि कि इसके अकर होने के चांसे 3 हैं, इसके होने के 2 हैं और इसके 1 हैं, एक टाइट से ये लगा लो, तो अब हम क्या करेंगे, हम इन दोनों को मल्टिप्लाई कर देंगे, प्रॉफिट मल्टिप्लाई वेट्स, एक लाख, तीन लाख, छे लाख, अब इनको एड़ करेंगे, ये आजाएंगे वेट्टेड टॉटल प्रॉफिट आपके 10 लाख, इसको डिवाइड करेंगे हम टॉटल ओफ वेट से, टॉटल वेट से क्यों डिवाइड कर रहे हैं, क्योंकि देखो, हम यहाँ पर पहले सिंपल आवरेज में क्या करते हैं, तीन साल का प्रॉफिट एड करते हैं, तो तीन से डिवाइड करते हैं, तो अब क्या कर दिया है हमने, इस प्रॉफिट का तीन गुना कर दिया, यानि ये profit एक टाइप से हमने क्या लिख लिए, 3 बार लिख लिए, 2,00,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000 जो आपका आएगा वो होगा आपका weighted average profit चीक हैं दो चीज हमने बात की अगर profit क्या है continuously increase हो रहे हैं तो weighted लेना है अगर decrease हो रही है या तो फिर क्या हो रहे हैं कभी increase कभी decrease हो रहे हैं एक चीज और हमें क्या करना है जो ये profits लेंगे हम ये तो हमने simple सी बात की कि आपको average लेने हैं या weighted average लेने हैं कुछ चीजे भी हैं जो आपको ध्यान रखने पड़ेंगी यानि points जो हैं आपको ध्यान रखने पड़ेंगे कि कौन सी चीजे लेनी हैं कौन सी नहीं लेनी है जब हम estimate करेंगे तो इस साल 2020 हमारे profit उस बाड़ की वज़र से decrease हुए थे मानलो तो अब क्या हम पहले से यह सोचके चले कि 2021 में भी बाड़ आएगी और उससे हमारे profit decrease हो या फिर मानलो आपको कोई एकदम से profit हो गया था ने आपने कोई अपनी कोई property बेच दी जिससे आपक प्रोफिट होगा यह काम हम नहीं कर सकते हैं तो हमें क्या करना होता है इन फिगर्स पर पहुचने से पहले कि किनका हमें एवरेज अवेट्रीड आवरेज निकालना है वो काम करने से पहले आपको उन profits को रियल profits में बदलना होता है यानि जो भी abnormal चीज़े यानि जो नोर् लाग के profit हैं से हमारा 50,000 का नुकसान हो गया था बाड़ की वज़र से तो अब हम यह तो नहीं सोचेंगे 2021 में भी होगा तो हम क्या करेंगे जो 2020 के profit लेंगे उसमें abnormal loss था तो हमने profit में से less किया होगा उसको वापस एड़ कर देंगे कि अगर वो बाड़ ना आती तो हमारे 2020 के profit डाई लाग होते तो हम क्या करेंगे future के estimate लगाने के लिए डाई लाग को use करेंगे ना कि दो लाग को इसी तरह अगर आपको कोई फाइदा हुआ था से 2019 में आपको डेड़ लाग दिये हुए हैं इन देड़ लाग इसलिए हुए है क्योंकि इसमें 20,000 का कोई ऐसा फा हुआ होगा आप क्या कर दोगे उसको वापस less कर दोगे यानि हमें पहले profits को जोब इन profits पे पहुँचेंगे तो उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा पहले उन्हें adjust करना पड़ेगा कोई भी abnormal event उसके अंदर include नहीं होगा इसके साथ साल अगर आपको कोई future का estimate पहले से दिया हुआ है मानलो आपको बोल दिया कि future में क्या होंगे आपके expenses पर random 4000 जादा होंगे से हमने क्या दिया कि हम आगे से insurance रखेंगे और insurance की वज़र से हमारा 4000 का खर्चा साल का extra होगा तो अब हमें future के estimate लगाने है तो future की जो हमें prediction दी हुई है उनको भी consider हमें करना पड़े यानि फिर हम क्या करेंगे जैसे हमें बोल दिया कि 4000 का खर्चा और होगा तो दो option है या तो हर साल के profit में से 4000 लेस कर दो वेटेड वाले में हम वूपर नहीं करते हो और वज नीचे ही करते हैं तो आप इस चीज को छोड़ो सीधा इतना ध्यान रखो जो आपका average profit आएगा उसमें से direct 4000 less कर दो कि आगे हमारे 4000 extra लगने वाले हैं चाहे वो लगा लो interest के लगा लो insurance के लगा लो या कह दो manager की salary less कर देंगे और कोई extra gain दिया हुआ है कि अभी तक हमें नहीं होता था अबर future में होगा तो उसको add कर देंगे फिर जो हमारे पास profit आएगा उसको हमें लेना है और यह profit कौन सा होगा after tax यानि सारी calculation करने के बाद उसमें से आपको tax को less करना है after tax होगा but before debenture interest preference dividend and transfer to reserve होगा क्योंकि देखो हमने debentures preference shares यह वगरा यह जो reserve है यह सारी चीज़े क्या है आपकी capital employed से related थी उनसे regarding वो हमने capital में लिए है और यह basically profit का एक type से appropriation होता है कि जिनसे पैसा लिया हुआ उनको कुछ दे रहे हैं तो वो हमें यहाँ पर consider नहीं करना यानि आप जो profit लोगे वो tax तो उसमें से less किया होना चाहिए लेकिन ना तो debenture interest होना चाहिए ना preference dividend होना चाहिए दिया होना चाहिए ना ही transfer to reserve होना चाह और हमने एक और चीज की थी investment को capital employed में include नहीं किया था तो उससे जो income आएगी उसको भी include नहीं करेंगे तो जो investment की income है उसको भी less किया जाएगा आपकी हर साल के profit से या कहलो direct आपके average profit से ये चीज कैसे calculate होगी एक बार ये भी समझ लो बहुत सारा material एक साथ हो रहा है कोई बात नहीं question करेंगे तब आपको इस चीज बहुत simple लगेगी अब इसे सुनने में इतना सारा लग रहा है normally हम करते क्या है पहले हमारे पास होता है profit before tax एक figure होगी उसके बाद debenture का interest तो क्य होता है tax deductible होता है यानि पहले debenture को interest देते हैं फिर हम tax pay करते हैं फिर हम देंगे debenture का interest फिर जो amount आएगा उसमें से हम less करते हैं tax फिर हम less करते हैं transfer to reserve और फिर करते हैं preference का dividend यही होता है हमारा procedure फिर हमारे पास आता है जो equity वालो का होता है यह उस दिन हमने discuss किया था इतना तो basically हमें क्या चाहिए tax के तो बात चाहिए यानि tax को तो हमें less करना है लेकिन इन तीनों से पहले चाहिए तो ये दोनों तो obviously बात है ये दोनों तो पहले से ही बात में होने है तो इनको हम करना ही रहने देंगे या फिर अगर हमारे पास ये profit दिया होगा तो तो हमें इसको वापस एड़ करना पड़ेगा इसको भी वापस एड़ करना पड़ेगा और इसको भी करना पड़ेगा लेकिन अगर हमारे पास सिधा उपर वाली चीजे दी हैं मानलो आपको कोशन में profit before tax दिया है तो इन पर तक तो हम जाएंगे नी क्योंकि ये less करने से पहले हमें profit लेकिन हमें बोल क्या दिया है आपको before डिवेंचर इंटरस्ट लेना है profit तो आपको करना क्या पड़ेगा आपके पास profit before tax होगा उसमें से डिवेंचर का इंटरस्ट लेस करना पड़ेगा ताकि हमें accurate वो अमाउंट पता लगे जिसके उपर हमें tax लगाना है फिर उसके पर tax 50% है तो एक लाग हो गया अब हमारे पास after tax भी कितना बज़ गया दो लाग में से एक लाग गए एक लाग अब हमें क्या चाहिए before डिवेंचर इंटरस्ट चाहिए तो जितना यहां पर डिवेंचर इंटरस्ट था उतना ही हमें इसमें वापस एड़ करना पड़ेगा एड डिवेंचर इंटरस्ट यानि एक बार लेस करना पड़ेगा ताकि हमें पता लगे tax कितना बनना है और बाद में क्या करना पड़ेगा उसको वापस एड़ करना पड़ेगा अब देखो शुरू से शुरू हो जाते हैं हमने क्या किया उसको थोड़ा रिवाइस करते हैं बिसिकली हमने क्या बोला हमें निकालनी है शेयर की वैल्यू एस पर अर्णिंग कैपेस्टी मेथड़ निकालने का तरीका होता है कि फ्यूचर में कितना एक्सपेक्ट करोगे तो हमें चाहिए एस्टिमेटिट फ्यूचर अर्निंग और कैपिटल इंप्लोईड निकालने के लिए क्या करेंगे total assets में से current liabilities को less करेंगे लेकिन उसमें हमें total assets में ना तो fictitious assets लेनी है और ना ही investment क्योंकि basically हमें business में लगा हुआ पैसा लेना है business के बाहर invest किया हुआ नहीं लेना तो हमारे पास आ जाएगी net capital employee यहां तक simple है दूसरी बात आई future में कितने profits होंगे तो future के profits आपको जितने years के profit दी होंगे उसका average लेना है और अगर वो increasing trend में है तो simple average की बजाए weighted average लेना है और जो भी वो profit होगा वो आपको क्या करना है जो भी आपको question में दी होंगी चीज़े अगर कोई abnormal चीज़े दी है तो उनका effect को दूर करके लेना यानि abnormal income दी है तो उसे वापस यानि पहले add हुई होगी अब less कर देंगे और abnormal expenses दिया है जो normally नहीं होता तो वो पहले less हुआ होगा तो अब उसको add कर देंगे दूसरी बार आपको investment हो कि हमने नहीं ली है तो उससे जो return आई होगी वो भी नहीं लेनी है तो जो आपका average होगा उसमें से आप वो भी less कर दोगे और आपको कोई future के दिये होंगे कोई expenses हो सकते हैं या income हो सकती है तो उस according आप उसको भी less add कर दोगे दूसरी बार जो यहाँ से average profit आएगा उसको हमें क्या करना है after tax लेना है लेकिन debenture interest preference dividend और transfer to reserve से पहले लेना है तो हम क्या करेंगे पीछे वाले दो तो करेंगे ही नहीं preference dividend भी नहीं देंगे और reserve में transfer भी नहीं करेंगे लेकिन चोंकि tax debenture को interest देने के बाद लगता है तो एक बार debenture interest को less करना पड़ेगा फिर tax देना पड़ेगा और उसके बार debenture के interest को हमें वापस add करना पड़ेगा तो यहाँ से हमारी estimated earning आ जाएगी capital employed हमारी निकल गई formula में put करेंगे तो हमारे पास expected rate of earning आ जाएगी फिर expected rate of earning को हम क्या करेंगे normal rate of earning से divide करेंगे और paid of value of share से multiply करेंगे तो हम value of share पर पहुँच जाएगे यह चीजे सुनने में जितने complicated लग रही है question में उतनी ही simple है देखो question कैसे करेंगे आज मेरे पास थोड़ी time की कमी है तो हम दो question आज करेंगे ताकि आपको method समझ में आ जाए बाकी बचे हुए questions और last method last method में कुछ भी नहीं है उसको हम क्या करेंगे कर discuss कर लेंगे तो देखो आपको question क्या दिया हुआ है आपको क्या निकालनी है equity share की value निकालनी है यहाँ पर आपको shareholders fund दिये हुए है जिसमे equity share है, reserve and surplus है, non current liability दी हुई है debentures है और उसके बाद current liability दी हुई है assets में आपके पास पहले current non current assets है जिसमें आपके पास sundry asset है और कुछ भी नहीं है फिर इन्होंने बताया जो यह assets दी हुई है इनमें से आधी asset ऐसी है जिनकी value market में 20% higher हो चुकी है company earns a profit of 3,60,000 per annum after interest on debenture but before tax 12% is normal rate of return in such company and tax rate is 50 तो देखो मैंने आपको बहुत ज़्यादा question नहीं समझाया जो जो चीज निकालनी है साथ साथ समझेंगे हमें क्या निकालना है capital employed method यूज करना है तो सबसे पहले निकालते है capital employed basically आपको करना क्या चाहिए सबसे पहले formula लिख लो कि हमें marks भी अच्छे मिलते हैं कि at least आपको formula आता है expected rate of earning चाहिए divided by normal rate of earning चाहिए और multiply paid up value चाहिए फिर आप लिखो normal rate of return हमें given है question में हमारे पास 12% है paid up value हमारे पास given है 10 rupees है अब हमारे पास रह गई expected rate of earning expected rate of earning हम कैसे निकालनेंगे फिर ये formula लिखो कि expected rate of earning निकालने के लिए हमें चाहिए future के maintainable profit यानि estimated profit divided by capital employed into a hundred तो अब हमें क्या करने पड़ेंगे ये दोनों calculate करने पड़ेंगे फिर निकालो इनको सामने वाले को भी पता लगेगा कि आपको concept पूरी पता है कि कैसे कैसे करना है और आप भी confused नहीं होगे कि क्या निकाल चुके हैं क्या निकालना है तो हमें सबसे पहले चाहिए capital employed तो देखो हमने क्या कहा था capital employed के लिए हमें assets में से current liability less कर ली है तो देखो assets 10 lakh की हैं और नीचे बोला हुआ है इनकी market value 20% higher है तो यहाँ पर भी हम market value के according ही का बात करेंगे चो 10 lakh की asset है asset add कर दो increase 20% तो 10 lakh का 20% होगा 2 lakh यानि total assets हो गई हमारी 12 lakh की फिर इन्होंने बोला current liability current liability हमारे पास है एक एक लाख 10,000 की तो less कर दो current liability current liability एक लाख 10,000 इसको less किया तो हमारे पास आ गई net capital employed जो की आ गई आपकी 9 lakh एक सेकेंड एक mistake कर दी हमने हमें बोला गया था market value of half asset is 20% higher हमने पूरी asset का कर दिया basically हमारे पास 10 lakh की asset है total 10 lakh की थी increase कितनी हुई थी half half यानि 5 lakh की assets में 20% appreciation हो गया है यानि 1 lakh से value बढ़ गई हमने total asset का 20% निकाल दिया जब कि इन्होंने बोला आधी ही asset की market value increase हुई है तो यह आ गई थे हमारे पास 11 lakh फिर current liability हमें 1 lakh 10,000 की दी है वो less किया तो आ गई हमारे पास 9,90,000 यह आ गई हमारी capital employed देखो कुछ भी नहीं था इसमें सिर्फ वो सारी चीजे एक साथ दिख रही थी तो इसलिए लग रहा था जो दिया हुआ है उसकी according हमें सिर्फ इतना ध्यान रखना था कि total assets लेनी है market value पे और उसमें से current liabilities less करनी है investment नहीं लेनी है यहाँ पर तो हम investment दी नहीं है लेकिन बस यह चीज़ ध्यान रखनी है कि सारी assets लेनी है तो देखो future के profits सिधा लिख लो हमें क्या चाहिए after tax before anything जो भी है debenture, preference, dividend and reserve चीक है तो हमें कौन से दिये हुए अब यह देखो company को 3,66,000 per annum होते हैं after interest हमें तो before interest चाहिए लेकिन before tax यानि यह जो 3,66,000 हैं इन्होंने दिये हुए है profit चलो यहाँ पूरा लिख लेते हैं profit after interest before tax दिये हुए है 3,66,000 debenture interest उल्रेडी less है तो हमने घ्यान रखना अपना तरीका debenture interest के बाद number आता है tax का तो less कर दो tax tax हमें बोला हुआ है 50% डेजूम करने यानि 50% लगा देंगे 3,66,000 का 3,66,000 का 50% यह आ जाएगा 1,83,000 तो profit after tax after tax and after interest after debenture interest हमारा आ गया इस में से less करेंगे 1,83,000 अब हमें after tax चाहिए था यह चीज़ तो पहले यह profit after interest है before tax है इस में से less कर दिया तो अब यह profit after tax and after debenture interest हो गया लेकिन हमें यह before वाला चाहिए तो अब क्या कर देंगे यानि 1,98,000 यह हो गई हमारी future की estimated earning अब future की estimated earning को 9,90,000 हमारी capital employed आई थी उस से divide किया और 100 से multiply किया तो हमारे पास इसको calculate करूगे आपका आएगा 20% यानि future की earning हमारी estimated है 20% future की estimated earning को बुक में हमें जो normal दी हुई थी वो 12 दी हुई थी normal से divide किया multiply paid up value paid up value आपकी 10 थी तो यह आगई 200 by 12 यानि 16.67 रुपीज यानि 16.67 पैसे है पर शेयर वाई simple सा किया total assets में से current liability less की फिर जो profit after tax और before debenture interest चाहिए थे उनको लिखा कि हमारे पास after interest है before tax है तो अब हमें tax को less करना है फिर हमारे पास profit आगए after tax and after debenture interest उसमें debenture interest वापस add कर दिया तो हमारे पास आगए profit after tax but before debenture interest I hope question समझ में आया होगा एक question और देको इस question के बाद बची कुछी confusion भी दूर हो जाएगी आपको balance sheet दी हुई है mountain sales limited की देखो क्या क्या है equity share capital है reserves है कुछ उसके बाद trade payables है employee saving fund है provision for taxation assets में आपके पास fixed assets दी हुई है which आपके पास fixed assets दी हुई है depreciation है जिसके ऊपर inventory है trade swables है cash है and share issue expenses है नीचे लिखा है जितनी भी assets है वो book value पे ही है except fixed assets which on recent valuation are 9,60,000 यानी जो fixed assets है उनके recent value क्या है 4,60,000 की बजाए 9,60,000 है profit after tax for the last three years after tax बोला इन्होंने कि profit तीन साल टेक्स तीन साल के दिये हुए आपको after tax तीन लाग 2,60,000 और तीन लाग 10,000 the published market price of a share of a company doing similar business यानी जो market price है उस company का जिसका business क्या है हमसे similar है लेकिन हमसे 4 गुना बड़ा है paid up value है उसकी वो 36% dividend दे रही है देखो normal rate of dividend इन्होंने हमें यहाँ पर direct नहीं दी इन्होंने क्या बोल दिया कि जो हमसे similar company है लेकिन वो हमसे size में 4 गुना बड़ी है वो 36% दे रही है तो 4 गुना वाली 36% दे रही है तो हमारे लिए normal rate कितनी हो गई 36 बड़े 4 यानि 9% यानि 4 गुना बड़ी 36% दे रही है यानि इसके fourth size का हमारा होगा normal rate of return 9% और आपको क्या करनी है net capital employed basis पे share की गालों बका लिए तो देखो वही सब लिखोगे उसके बाद हमें क्या चाहिएगी capital employed capital employed के लिए assets low, fixed assets की value 9,60,000 है वो लेंगे फिर inventory as it is, trade issuables as it is, cash as it is, share issue expenses लेने नहीं है, fictitious assets है फिर इसमें से less करेंगे current liability, तीन current liability है, trade payables, employee saving fund, provision for taxation, तीनों को less करोगे तो हमारे पास आगई net capital employed future के estimated earning, तो future की estimated earning हमें direct after tax दी हुई है, departure है ही नहीं है, तो उसके interest का question ही नहीं आएगा तीनों को add करोगे 300,tsas eg. 300,00,000 और average कर दोगे, यानि divide by 3, तो हमारे पास आगई 29,000, अब यह estimated profit को net capital employed से divide किया, multiply 100 किया, तो हमारे पास आगई हमारी earning की rate हमारी earning की rate को industry की normal हमारी 9% आई थी उससे divide किया और share की paid up value जो की 10 रुपे थी उससे multiply किया तो हमारे पास आ गई per share value चलो एक question और देखते हैं इसमें investment की concept अभी तक आई नहीं है तो एक और देख लेते हैं आपको company की position दी हुई है जिसमें आपके पास share capital है, reserve fund है, profit and loss है, current year का profit अलग से दिया हुआ है trade payables है, फिर नीचे कुछ non current assets है, जिसमें building है, furniture है, government की security है यानि investment है, current assets दी हुई है कुछ और share issue expenses है नीचे बोला है कि building की value अब 3,00,00,00 हो गई है public company जो similar business कर रही है, उसकी 15% की earning है, यानि normal rate of return 15 है और पिछले तीन सालों में जो हमारे profit है, हर साल 50,000 से बढ़ जाते हैं यह जाटा हमें दिया हुआ है पहले capital employed की बात कर लेते हैं, तो देखो building की value अब 3,00,00,00 हो गई है, तो building लोगे 3,00,00,00 की furniture as it is लेंगे 3,000,00, investment हमें नहीं लेनी, भार invest क्या हो पैसा नहीं लेना सिर्फ बिसनस वाला लेना है तो इसको छोड़ देंगे फिर inventory as it is लोगे, trade as it is लोगे, 12,000,00 के cash and bank balance लोगे share issue expenses को consider हम नहीं करेंगे फिर इसमें से less करनी है, current liability, current liability is if trade payables है इसको less कर दिया, तो हमारे पास आ गई net capital employee यह simple थी, बात आई profit की, जो हमारा main point है यहाँ पर तो basically आपको क्या बोला हुआ है, कि profit क्या हो रहे है, हर साल 50,000 से बढ़ रहे है और आपको current के 2017 के profit दिये हुए है, कि 2017 के जो profit है before tax वो आपके 4,30,000 है, 2017 के before tax आपके 4,30,000 है तो दिखो यह obvious ही बात है, हमें बोल दिया हर साल 50,000 से बढ़ रहे है और 2015 में यह profit 3,30,000 रहे हैं, यानि 50,000 हमने less कर दिया तो हमें पता लग गए कि हमारे profit कितने कितने पिछले सालों में रहे हुँगे अब देखो, obvious इन्होंने सीधा बोल दिया कि हर साल 50,000 बढ़ रहे हैं यानि profit क्या शो कर रहे हैं, increasing trend तो हमें क्या यूज करना पड़ेगा weighted average को यूज करना पड़ेगा यानि 2015, 2016, 2017 यह आगए 3,30,000, 3,80,000 और 4,30,000 weights देंगे 1, 2, 3, multiply करेंगे 3,30,000 इसको multiply करेंगे 7,60,000 और इसको करेंगे I think 12,90,000 इनको add करेंगे, जो आएगा उसको 6 से divide करेंगे देखो, इनको add किया और उसको 6 से divide किया तो हमारे पास आ गया 3,96,67 रुपे यह आ गए आपके average profit फिर हमने आपको यह मिशा ध्यान रखना है कि अगर कोशिन में investment है तो उसकी return हमें profit में नहीं लेनी थी तो अब investment की value क्या थी 4,00,000 थी face value पे निकलती है मिशा interest कभी भी market value नहीं देखनी हमें लेनी market value है लेकिन जो आपको return मिलती है वो face value पे मिलती है 4,00,000 पर 4% की return यानि 16,000 हमारे return के होंगे तो या तो 16,000 हर साल में से करते बट फिर वो weighted average में दिक्कत आ जाती है उसमें तो आप क्या करोगी जो आपका average आया है उसमें से direct 16,000 को less करते होगी तो हमारे पास आ गई real profits जो हमें चाहिए थे फिर हमें बोला है कि ये before tax है तो हमें क्या चाहिएंगे after tax by chance अगर ये after tax दिये होते है न तो हमें पहले before tax बनाने पड़ते है क्योंकि average profit का जो concept लगता है वो before tax लगता है यानि after tax दिये होते से after tax आपको 50,000 दिये हुए है और tax की rate 50% है तो आप क्या कर देते हैं टबल कर देते हैं या फिर आपको after tax मानलो 40 रुपे दिये हुए है ठीक है after tax 40 दिये हुए है या फिर लगा लो 100 दिये हुए है after tax 100 दिये हुए है और आपका tax rate 40% है तो इसका मतलब क्या है ये 60% वाला हिस्सा है तो 60% अगर 100 है तो 1% कितने होंगे 100 by 60 और आपके 40% कितने होंगे वो multiply या से tax आ जाएगा या आप direct profit निकाल लो चलो इसको अभी छोड़ो इस type का question आपकी book में है तब वो question आएगा तब अच्छे से discuss करेंगे अभी के लिए इतना समझो कि आपको क्या दिये हुए है profit before tax दिये होंगे अगर after tax दिये होते तो before निकालने पड़ते हैं ये सारा treatment before वाले पर होगा उसके बाद जो आया है उस पर tax देना है tax आपको बोला नहीं हुआ कि कितने percent है लेकिन ये बता दिया before tax है तो आपको tax लगानी पड़ेगी जहां पर भी tax rate ना दी हो आप assume करोगे नीचे note लिखोगी कि tax assume किया है कि 50% है तो tax 50% लगाओगे तो आपके पास आ गया after tax profit इसको divide करोगे capital employed से च्योंकि देखो हमें before interest व करोगे multiply 100 करोगे तो rate आ गई उसको divide करोगे आप normal industry की rate से multiply paid up value of share जो की 100 थी तो आपके पास आ गई per share value यहाँ पर preference shares भी है लेकिन क्योंकि company के share के value क्या हो रही है नोर्मल से जादा आ रही है तो आप मान के चलोगी कि preference shares की value 100 का share है तो 100 ही होगी उनकोन का dividend वगारा सब यह value आती है वो equity share की method से निकल के आती है I hope आपको questions समझ में आये होंगे जो और type की questions है वो हम लोग कल discuss करेंगे कल हम इस chapter को complete कर लेंगे इनको भी discuss कर लेंगे और जो हमारा average profit average method है share की value निकालने का उसको भी discuss करेंगे अगर वीडियो अच्छी लगी हूँ तो वीडियो को like और चैनल को subscribe जरूर करना और मेरे facebook पेज को भी follow कर लेना ताकि आपको recent updates मिलती रहे thank you very much